स्टूरेंट सेड़नेग्स टाइप से अफ वेक्टर देचाएंदा है उनेट वेक्टर सो वाट इस अपा एक एक एक्जांपल है कि समझ देएं सो आनों पता है कि एक वेक्टर दे कोलों मैगनिट्यूद भी हुन दी है तो डारेक्शन भी हुन दा है ठीक है, magnitude and direction, आपा समझ दिया है, एक example है कि, what a unit vector is, ना suppose, तर्टे जो कोई student है, and ओ इस box नूँ, एक बोक्स है, f force लगा के, इस तरफ नूँ push कर रहा है, अधर नूँ, ठीक है, नो f vector की हो गया है, जो person force लगा रहा है, इस box देखते, क्योंकि force एक vector quantity है, इदा magnitude भी होगा, ते direction भी होगी, suppose, जो एक person है, ओ 5 newton दी force लगा रहा है, east direction भी होगी, ठीक है, so मैंनो इदा लग सकता है, so एक person f vector force लगा रहा है, किनी लगा रहा है, 5 newton दी, किस direction भी होगी, east direction भी होगी, okay, so अपा जो पहला discuss कर चुकी है, magnitude नूँ अपा लेख दे के इस तरह नहीं, इस तरह अपा lines लगा के, which vector quantity नूँ लेख दे नहीं, इस तरह ए जो, a represent कर दा है, किसे vector दे magnitude नूँ, ठीक है, so इथे जो मैं कहां, कि f force, आफा f vector force लगा रहे हैं, जेदा magnitude of 5 newton दे, east direction भी जो force लग रही है, एस जो 5 newton है, एक ही है, एस f vector force दा magnitude, so मैंनो दा भी लग सकता है, f vector with modulus, इन वो modulus कहते हैं, सो इनना कुछ ग्रीफ रिचान दे लोग नहीं हैंगी, तो इन जादर को इस तरह, ठीक है, f vector, so f vector की होया, एस force दा magnitude दे, left side दे की है, f vector, now, हुन अपा direction भी लिखना है, so अपा direction भी लिखना है, so अपा direction भी लिखूंगे, f cap देना, sorry, a cap देनी तरह बड़ी नहीं, द्वारा मना दिनना है, so द्वारा लिख देना, side term में, so f vector, so 5 newton हो गया, एस force दा magnitude, so मैं उन्हों इस तरह, v लिख सकता है, 5 newton, and direction east दे विच्चे force लग रही है, so मैं direction भी लिखूंगा, f cap, so f cap, so जो एh f cap है, एh represent करता है, vector direction नो, तो इन्हों मैं कहूंगा, unit vector, इन्हों अपा f hat भी कहा देने, f cap भी कहा देने, तुसी जो मर्जी कहलो, बोलन देर चे इन्हों अपा f cap जा f hat कहा दे सकता है, ठीक है, cap या hat भरगी यह यही शेप है, सो इन्हों मैं कहूंगा, unit vector, अगर मैं थो f cap दी value कर ला माँ, इन्हों मैं magnitude नो दूसरी साइल लह जा, सो मेरेको right side दे सिरफ f cap बचूगी, and left side दे किया रहना, f vector divided by its magnitude, ठीक है, सो ए हो गया unit vector दी definition, सो unit vector की होंदा है, vector divided by its magnitude, सो अपा दवारा देहा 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 है, पिछे आजो, सो vector को देखोलों की हुंदी है, magnitude भी हुंदी है, ते direction भी हुंदी है, suppose कोई vector है, a vector, ठीक है, सो vector यह vector हो गया, सो एस a vector दा magnitude की होगा, इस तरह, जा फिर पर सिंपल है नों magnitude भी ले सकते हैं, सो a vector है, एदा magnitude भी होगा direction, so magnitude होगा एदा a, and एस vector दी direction भी रिप्रेजेंट किस तरह करूंगे, a cap देना, so a cap की है, एस vector दा unit vector, unit vector of a vector, ठीक है, so a cap, इस तरह भी लिख सेता है, so vector नों लिखता है, a vector magnitude भी लिखता है, a direction भी लिखता है, a cap, so इनों मैं इस तरह भी लिख सेता है, यह सारी expression नों निड़े करके थोड़ा लिख देता, close करके, यह आ गया, इस तो अगर मैं a cap the value करणा, a cap the value, so o की नहीं आ जान दी है, a vector divided by a, unit vector definition की अपरा जो, a vector divided by its magnitude, so a vector divided by its magnitude is called a unit vector, so यह होगा unit vector definition, okay, so इनों थोड़ा होर elaborate करके आपन लिख दे हैं, so अगर a जो vector है, a f vector नों भी present कर रहा है, force लग रहा है, तो a दा unit vector की होगा, f cap, so मैं f cap नों इस तरह लिखता है, sorry, f cap, so f cap की होगा, f vector दा, unit vector, okay, and f cap दी जो direction होगा है, ओ ही होगा है, जो vector दी डारेक्शन होगा है, ठीक है, ओ सिंपल पईवे कहा है की, unit vector दी डारेक्शन होगा होगी, जो vector दी होगा है, unit vector रिप्रेजेंट कर दा है, vector दी डारेक्शन, okay, so परा तुहीं पड़ो, unit vector की होगा है, the magnitude of unit vector is 1 unit, so unit vector Magenitude होगा है, O Misha की होगा है, so magnitude होगा है, unit vector दा O Misha की ना होगा है, 1 so magnitude होगा होगा है, and direction is same that of a given vector, सो जो ourselves. okay All About Unit Vector सब्सक्राइन हो जो लेछ गहले स्ब्स्राइणून है जो आइन नमेरिकल इन नमेरिकल ना भी सब्सक्राइई वेक्टर मुल्टिप्लिकेशन दे वेच आपाएं हूँ हो डिटेयल दे वेच पढ़ांगे कि यूनेट वेक्टर की हुंदा है ते वेक्टर दे सेम ओडर दे विच कदो कमांगा सो अपाप फ्हें डिसकर्स करके हैं एंदा इक वेक्टर दा अलिशल कोइंट एव डाव डावियक्ट्र दा हुं टर्मिनल ओंग creator केलो end अच्छ वी्व sì मोट करें लिए निश्यल पॉइंट देनाल कें सब्सक्राइज एड़ करें दो वेक्टरे इन सेम उडर पावा गा जड़ों पानल-पॉयंट इसक्रदेस इसफटर देसे ना टच कर रहे हैं जा फिर एदा या जो एरॉ हेड़ of hr टेल देन आल टच कर रहे है तो ए आटकर स्यम और दे वेच्च है है जो एभी द्धेट इटे हगे अंगयो से मोड दे वेच्च है ठीक है जो होगे same orders next vectors in opposite order एदा की मतलब do vectors then final point एक दूजे नाल touch करन coincide करन उन्हां मं कहूंगा the vectors are in opposite order जा बंसी एक एण इना दूना vectors दे final point ск joke can мов시면 consort travelled नुजे इन्हां वेक्टर्स आर जा नंञे opposite order ऑसले अब हम जो लोänder acting get opposite order थे वेच जाए हैं, okay, so, यह होगा सादा, vectors in opposite order, that resultant vector, very important term to understand, so, suppose, so, एदे पाइग्जाम्पल लाइग कर दे हैं, suppose, एदे एक ब्लोक पे आवे है, ठीक है, इथे ब्लोक पे आवे, so, एक ब्लोक नो, एक पर्शन, F1 fこと लगाके इद्दा नो खिंच रहा है, इस ब्लोक नो, कोई पर्शन है, ठीक है, वे रिउनो इद्दा नो खिंच रहा है, और, दूसरा पर्शन है, ओ, F2 force लगाके, इस ब्लोक नो अपने तरफ में खेच रहा है ठीक है हूँ देखो एद दोनी F1 वेक्टर एक फोर्स होई ए भी F2 वेक्टर भी एक फोर्स होई क्योंकि force दर मेगनिटुड भी हुए धे डिर्क्शन भी हुए है जाहेगा कि एंदर एंदर इरेक्षण चीओ लगा रहा है एंदर वही दरेक्चिन एकार्या आरा यह एंदर एंदर सबस्केजिए का रहा है सब्लोक टीको अ सिदर अंहेंदर जिन डोइचट होगा है ब्लोक दिया नुज्ट खाऊगा यही डिरेक्शन जी जाएगा, ठीक है, पुर्सों ग्लोग इंदनों भी इंदनों जाओगा, इन्हों मा कहूँगा, रिजल्टेंट फोर्स, जा रिजल्टेंट वेक्टर, ठीक है, रिजल्टेंट वेक्टर, रिजल्टेंट वेक्टर, स्वो अगरे साथेको vector है A vector and A का साथेको vector B vector चैस्ट दूना ता resultant vector दूना तो मैं add करूँगा सो उन्हा resultant vector होगा A वड़ा A vector plus B vector ओके यह ज्याधा details पाथगे करांगे जूदध पाथगे करना है ओके, so resultant vector की उन्हाँ दाया दो vector addition जो दो वेक्टर नों पाइड कर देया है तो इत्थ है जो फोर्स लगी है होगी F1 प्लस F2 वेक्टर ओके तो यह हो गया असल्टेंट वेक्टर स्थ है जो असल्टेंट वेक्टर सब्सक्राइड करते हैं तो ब्राइड करते हैं जो बरी डिस्कुस करांगे फोली जब आप पहला एक दो केस्ट सक्रांगे तो फर्स्ट केस्ट कर देगांदा जो दो वेक्टर सेम डार्चिन चाहिए ना सपोस्पोस कोई परसन एट्वान मूव करना शुरू किता ओके एंग इत्वान मूव करना शुरू किता एंड तक आगया हो तो दिस्प्लेसमेंट जो दियो यह सपोस तो 5-0 होगें ऑन फिर मुव करना स्टाइर करता हुआ ठीक है यह सेम डार्चिन जो मूव करना स्टाइर कर देता हुआ सुरू जो दिस्प्लेसमेंट अधी होऑगे next time 6 meter okay now 2 vectors यह गया वो सेम डारेक्शन दे विच चाह वो ना वेक्टर अपाँ एकर सकते हैं तो तोल डिस्पेस्मेंट अपाँ कहा सकते है कि दोना ही टोटल डिस्पेस्मेंट होगी 11 meter okay so it'll get the vectors 2 vectors when 2 vectors are in the same direction तो सिंपल सिंपल अपानों एड कर सकते हैं कि टोटल डिस्पेस्मेंट होगी 11 meter so when 2 vectors are in the opposite direction so a त्यां दिना दिख रहे हैं अलिग अलिग अलिए suppose पहला पर्सन जो है का point A तो बी डिस्प्लेस होया जब मूव किता सपोजो डिस्प्लेस्मेंट होगी 7 meter ठीक है ओ बी पॉइंट तो द्वारा फिर बापस आया suppose बी पॉइंट तो बापस आया सी सपोज ओ जो डिस्प्लेस्मेंट किती ओन 3 meter किती तो ए जो 3 meter है ठीक है उन्हों में एथिल ए वड़ा एरो रिप्रेसेंट कर रहे है 3 सो बी तो बापस हो सी पॉइंट ते आगया 3 meter डिस्प्लेस्मेंट होगी ठीक है सो आपका कहा सकते हैं थे की हो रहा है दा वेक्टर आर इन दी ओपोजिट डारेक्शन पिला इद रहें डिस्प्लेस्मेंट किती हो न फिर बापस गया 10 meter डिस्प्लेस्मेंट फिर इद रहें गिती ठीक है इन्हों में दवारा इथे लिख्या सो यह मैं कमांता कि हां अभी हुंद सो टोटल डिस्प्लेसमेंट फुदी नी होए इपम ओपोजिट डारेक्शन डे संधे 4-meter the total displacement of uniform meter so displacement or actual hundi kia as we discussed earlier the displacement is the difference between the initial position and final position or the shortest path between between two points she got so shortest path between two point initial so initial position on the other hand to the box displays cut the final position on the day so net displacement of the can you be for me okay so when two vectors act in the opposite direction only displacement by eastern us add the so net displacement only can you be for meter on net displacement direction is the root of a key to develop the new gear extended time on displacement 7-meter oh oh okay so displacement only four meter net displacement only four meter so yeah the vectors when two vectors are in the opposite direction now when two vectors act at and some angle to each other fair हुआ आइपा एक्टरा इस तरहां एंगल देख्ट करुँगे है यह टीक है आइपाघ्ट्रा एक्ट्रेट्र तरहां एक्टतैं यह सब्ट्रेक्टर नहीं कर सकते हैं इंधिशों दो रूल्स नहीं है को तो फुल अधा सब्सक्राइब लो जिन्वा पां कैने रैंगल लो उद्ट को एडिशन first year the second side go on that parallelogram law of आफ वेक्टर अडिशन सोरी मेरी ना राइटिंग इन्नी सोनी नहीं हागी टैबलेट देलते आफ वेक्टर करांगे उन्हां दो वेक्टर किसे एंगल टैक्ट कर रहें एक वेक्टर हो गया ठीक है सो ट्रेंगल लोग पैलले लोगराम लोग अपर देखें